उत्तर प्रदेश की जनता को योगी सरकार जल्दी एक और एक्सप्रेस्वे की सौगात देने जा रही है। अगले महीने जून तक बुंदेलखंड एक्सप्रेस्वे का तोहफा मिल सकता है। बुंदेलखंड एक्सप्रेस्वे परियोजना की कुल लंबाई 296.07 किलोमीटर है। उत्तर प्रदेश एक्सप्रेस्वे और द्योगिक विकास प्राधिकरण याने यूपीड़ा ने मंगलवार को विडियो जारी कर इस एक्सप्रेस्वे की प्रगती को दिखाया है। इस एक्सप्रेस्वे का 95 प्रतिशत कारे पूरा कर लिया गया है। ड्यूपी सरकार का दावा है कि इस एक्सप्रेस्वे को पूरा करने के लिए मई महीने में काम की रफ्तार बढ़ाई जाएगी और 20 जून तक निर्मान कारे पूरा कर लिया जाएगा। इस expressway के बन जाने से बुंदेलखंड अन्य एक्स्प्रेसway जैसे आग्रा लखनव एक्स्प्रेसway, पूर्वाचल एक्स्प्रेसway और यमुना एक्स्प्रेसway के माध्यम से अन्य जिलो से जूर जाएगा. करीब 296 किलोमीटर लंबा या एक्सप्रेस्वे अभी 4 लेन का है और भविश्य में इसे 6 लेन तक विस्तारित किये जाने की योजना है एक्सप्रेस्वे से बुंदेलखंड के लोग सिर्फ 5 घंटे में दिल्ली पहुँच सकेंगे इसके किनारे डिफैंस कॉरिडो, पेट्रोल भंप, शोचालय इत्यादी सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएंगी बुंदेलखंड एक्सप्रेस्वे के फ्लाइ ओवर्स का निर्मान कारे पूरा हो चुका है जो बचे हैं उनका निर्मान कारे तीवर गती से हो रहा है यमुना नदी पर पुल का निर्मान कारे पूरा किया जा चुका है बेतवा और केन नदी पर भी पुल का निर्मान कारे पूरा किया जा चुका है इसको आगरा लखनव एक्सप्रेस्वे से जोडने का कार्य भी पूरा किया जा चुका है बुंदेलखंड एक्सप्रेस्वे पर यात्रियों की सुरक्षा के लिए 15 पेट्रोलिंग वहनों की तैनाती की जाएगी एक्सप्रेस्वे पर 3.75 मीटर चौड़ाई की सर्विस रोड स्टैगर रूप में बनाई गई है बुंदेलखंड एक्सप्रेस्वे पर 6 पेट्रोल पंप भी होंगे इसके अलावा एक्सप्रेस्वे केन, बेत्वा, बागेन, श्यामा, चंदावल, बिर्मा, यमुना और सेंगर नदियों के उपर से गुजरेगा चित्रकूट, बांदा, महोबा, हमीरपुर, जालोन, औरया और इतावा जिलों से होते हुए बुंदेलखंड एक्सप्रेस्वे, आग्रा एक्सप्रेस्वे और यमुना एक्सप्रेस्वे के सहारे देश की राजधानी दिल्ली से जुड़ेगा 14,849 करोर रुपे की लागत से बनने वाला या एक्स्प्रेस्वे बुंदेलखन क्षेत्र के लिए किसी वर्दान से कम नहीं होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब तो माई यूट्यूब चैनल थैंक यू